नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube channel top trending GK में। दोस्तों, इस वीडियो में देखने वाले हैं Delhi Police Constable एग्जाम जो 24 नवंबर को Third Shift को एग्जाम कंडक्ट हुआ है, उसका वीडियो नहीं आ पाया था। अभी सारे सवाल Third Shift के मिल चुके हैं। Third Shift के जो 50 में से 45 GK के सवाल इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। ये 24 नवंबर Third Shift के देख लेते हैं, GK का, करंट अफेयर्स का और साइंस की। जो भी सवाल आंसर सहित एक्स्ट्रा फैक्ट सहित देखेंगे तो एंड तक आपको बने रहना है। pdf फाइल के लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। न्यू कैंडिडेट जो टेलीग्राम से नहीं जुड़े, इससे पहले जो भी आपके Delhi Police Constable एग्जाम का एनालिसिस हुआ है, प्रत्येक शिफ्ट की pdf फाइल वहां पर आपको मिल जाएगी। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर डायरेक्टली टेलीग्राम में सर्च करना है at the rate trend G K और वहाँ से आप ज्वाइन हो सकते हो। तो चलिए यहाँ पर आपके सामने जो पहला सवाल है, 2011 की सेंसस के अकॉर्डिंग भारत का जनसंख्या घनत्व कितना? इजी सवाल है। भारत का जनसंख्या घनत्व 2011 की जनगणना के अनुसार है 382 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, 382 व्यक्ति रहते हैं एक स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में। अब यहाँ पर 2001 से 11 में कितने लोग बढ़े हैं जनसंख्या घनत्व में, तो सत्रह पॉइंट बहत्तर फीसदी जनसंख्या घनत्व बढ़ चुका है भारत का। 1 से 11 में दशकीय वृद्धि दर देखने को मिली है सत्रह पॉइंट बहत्तर फीसदी। सबसे कम जनसंख्या घनत्व जो डेंसिटी है पॉपुलेशन, वो दोस्तों अरुणाचल प्रदेश की है, 17 व्यक्ति जहां पर रहते हैं प्रति वर्ग किलोमीटर, और बढ़ा कितना, वो भी सत्रह पॉइंट बहत्तर बढ़ा है। सबसे अधिक बिहार में मोस्ट थिकली पॉपुलेटेड है, सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य बिहार है, 1106 व्यक्ति रहते हैं पर स्क्वायर किलोमीटर एरिया में। और सेकंड यहाँ पर जनसंख्या घनत्व में बिहार के बाद पश्चिम बंगाल, फिर केरल है। सबसे ज़्यादा ओवरऑल में यूटी के केस में दिल्ली, यहाँ पर जनसंख्या घनत्व 2011 में दिल्ली का 11,320 व्यक्ति पर स्क्वायर किलोमीटर एरिया रहते थे। सेकंड सवाल आपका यहाँ पर पूछा गया है, आर्टिकल 170 के अनुसार विधानसभा में, विधान नहीं विधानसभा, यहाँ पर थोड़ा एरर है, विधानसभा कर लो, अधिकतम कितनी सीट हो सकती है? किसी भी राज्य की विधानसभा में मैक्सिमम 500 सीट हो सकती है। फिलहाल यूपी की है, लेकिन अधिकतम 500 सीट हो सकती है। अभी ऐसा कोई राज्य नहीं जिसमें 500 सीट है। तो भारत के संविधान के अनुसार अनुच्छेद 170 के अनुसार प्रत्येक राज्य में विधानसभा में 500 से अधिक सीट नहीं हो सकती और 60 से कम सदस्य भी नहीं हो सकते हैं। अब देखो यहाँ पर 60 से कम सदस्य नहीं हो सकते, अधिकतम 500 उससे नहीं हो सकते हैं। और विधान परिषद में कितने हो सकते हैं? विधान परिषद में जो विधानसभा में स्थित सदस्य है ना, उसके एक तिहाई से अधिक नहीं हो सकते। वन बटा थ्री, विधानसभा के एक बटा तीन सदस्य से ज़्यादा नहीं हो सकते विधान परिषद में, और 40 से कम भी नहीं हो सकते सदस्य। तो सदस्य हैं विधान परिषद में 40 सदस्य से कम नहीं हो सकते हैं। और विधानसभा में एक सौ जो सत्तर आर्टिकल कहता है वो कहता है कि 500 से अधिक मेंबर्स नहीं हो सकते और 60 से कम नहीं हो सकते। आगे बढ़े उससे पहले टेक्स्ट बुक की मंथ एंड मेगा सेल आ चुकी है। 30 नवंबर के बाद 1 दिसंबर को टेक्स्ट बुक पास की प्राइस वही चार सौ निन्यानवे रुपये होने वाली है। इससे पहले अभी बहुत अच्छा डिस्काउंट मिल रहा है आपको टीटीजी के कूपन कोड से, अब 10 नहीं 12% का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर एक्स्ट्रा डिस्काउंट, एक्सक्लूसिव डिस्काउंट मिल रहा है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। न्यू कैंडिडेट जो टेक्स्ट बुक सीरीज से नहीं जुड़े हैं, डेली मॉक टेस्ट लगेगा, विशेषकर दिल्ली पुलिस के बाद जो एसएससी जीडी एग्जाम्स की तैयारी करेंगे उन वाले कैंडिडेट के लिए यहाँ पर जो एसएससी जीडी में काम आएगा ही आएगा ये पास प्रो, साथ साथ आने वाले रेलवे एग्जाम में भी आपका काम आ जाएगा, क्योंकि एक साल की आपको वैलिडिटी मिल जाएगी। ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करके अपनी तैयारी को नेक्स्ट लेवल तक ले लेके जाना है। पचास परसेंटेज तैयारी आपके मॉक टेस्ट से ही कंप्लीट होती है। अभी तीन सौ इक्यावन में मिलता है आपको टेस्ट बुक पास प्रो, ये लिमिटेड टाइम के लिए डील है, वैसे थ्री फिफ्टी नाइन में है, लेकिन अब और दो परसेंटेज एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको मिल रहा है यहाँ पर टीटीजी के कूपन कोड से। और यहाँ पर ईयरली पास प्रो सबसे बेहतरीन डील है। नेक्स्ट आपको वन मंथ का इंतजार करना पड़ेगा इस प्रकार की डील के लिए। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। एसएससी जीडी और रेलवे एग्जाम्स की तैयारी के लिए जो जुटने वाले कैंडिडेट हैं वो यहाँ पर मॉक टेस्ट सीरीज जरूर लो, उसका एनालिसिस करो, विश्लेषण करो, टाइम मैनेजमेंट बेहतर करो। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेकआउट कीजिएगा। तो ये विधानसभा में पाँच सौ और साठ है, विधान परिषद में चालीस से कम नहीं हो सकते, एक तिहाई से अधिक नहीं हो सकती। अगला सवाल है दो हज़ार ग्यारह के अनुसार जितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में महिला साक्षरता नब्बे परसेंटेज से ऊपर है, तो कितने राज्य कितने राज्यों और यूटी में महिला साक्षरता नब्बे फीसदी से अधिक है? यहाँ पर महिला साक्षरता पूछिए ना तो वो केवल एक राज्य है, यूटी और राज्यों में केवल एक राज्य है जिसमें महिला साक्षरता नब्बे से ऊपर है, वो केरल है। केरल की महिला साक्षरता बावन बानवे पॉइंट जीरो सात फीसदी है। अब महिला साक्षरता केरल के बाद नंबर आता है मिजोरम का नवासी पॉइंट सत्ताईस है। पुरुषों में नब्बे से ऊपर काफ़ी राज्य और यूटी मिल जाएंगे। पुरुषों में नब्बे से ऊपर ये इतने राज्य और यूटी है, आप देख सकते हो। आठ टोटल राज्य और यूटी है जिसकी साक्षरता दर नब्बे से ऊपर है। पुरुषों के केस में सबसे अधिक केरल, उसके बाद लक्षद्वीप, मिजोरम, गोवा, त्रिपुरा, दमन दीव, अंडमान निकोबार, दिल्ली, इन सभी की पुरुष साक्षरता अबोव नाइन्टी है। भारत की साक्षरता है चौहत्तर पॉइंट जीरो चार, महिला जिसमें है पैंसठ पॉइंट छियालीस, पुरुष है बयासी पॉइंट चौदह फीसदी। अब आपको पूछ ले दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में साक्षरता नब्बे फीसदी से अधिक है, महिला और पुरुष दोनों की मिलाकर जो साक्षरता की बात करूं नब्बे से ऊपर है, तो वो ऐसे तीन राज्य और यूटी हो जाएंगे। एक तो आपका केरल है, सेकंड मिजोरम है और एक है लक्षद्वीप। ये तीन राज्य और यूटी है जिसकी साक्षरता ओवरऑल नब्बे से अधिक है। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर अनुच्छेद सत्रह संविधान के किस भाग से संबंधित है? आर्टिकल सत्रह है, भाग तीन मूल अधिकार जो बारह से पैंतीस है उसमें आर्टिकल सत्रह आ जाएगा, इंक्लूड है। आर्टिकल सत्रह कहता है अस्पृश्यता का उन्मूलन है, अस्पृश्यता है, छुआछूत है, अस्पृश्यता है, उसका अंत किया जाए। आर्टिकल सत्रह जो एक फंडामेंटल राइट है आर्टिकल बारह से पैंतीस के अंतर्गत भाग तीन में। नेक्स्ट है कांग्रेस की स्थापना के समय वायसराय कौन था? कांग्रेस की जब स्थापना हुई थी अठारह सौ पचासी में दिसंबर में, उस समय वायसराय था डफरिन। कौन था? डफरिन। कांग्रेस की स्थापना के समय वायसराय था डफरिन। दिसंबर अठारह सौ पचासी कांग्रेस की स्थापना हुई, उस समय भारत सचिव था रेडोल्फ चर्चिल, सचिव था रेडोल्फ चर्चिल और वायसराय था डफरिन। ठीक है, भारत की स्वतंत्रता उन्नीस सौ सैंतालीस हुई थी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। उस वक्त ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? उस वक्त ब्रिटेन का प्रधानमंत्री था Clement Attlee. The test of my life किसकी आत्मकथा है? The test of my life ये दोस्तों युवराज सिंह की आत्मकथा है। इसके जो को ऑथर है उसमें शारदा उग्र और निशांत जीत अरोरा है, बाकी युवराज सिंह की ये बायोग्राफी है।
नेक्स्ट है, चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर किससे संबंधित है? चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर में काफ़ी प्रावधान हुए, जिसमें से तीन प्रमुख प्रावधान की बात करें। यहाँ पर संपत्ति का जो पहला एक फंडामेंटल राइट था उसको 31 आर्टिकल से हटाकर कानूनी अधिकार बना दिया, 301 के अंतर्गत रख दिया। तो संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार से हटाया गया चौवालीसवां अमेंडमेंट उन्नीस सौ अठहत्तर में। नेक्स्ट बात करूं, आपातकाल की घोषणा केवल मंत्रिमंडल द्वारा राष्ट्रपति को दी गई लिखित सलाह के आधार पर ही की जा सकती है। लिखित सलाह के आधार पर ही आपातकाल की घोषणा मंत्रिमंडल द्वारा राष्ट्रपति को जो सलाह दी जाती है उसी के आधार पर राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा करेंगे। और यहाँ पर एक और अमेंड किया गया, आर्टिकल तीन सौ अड़सठ के तहत संविधान संशोधन की जो प्रक्रिया है इसमें संविधान की मूल संरचना में कोई भी बदलाव नहीं होना चाहिए। ये संविधान संशोधन में थोड़ा ध्यान रखा जाता है। इसके लिए एक बहुमत से अनुमोदित किया जाता है जिसमें इक्यावन फीसदी से मतदाताओं ने भाग लिया है, बहुमत है जो सामान्य बहुमत, तब यहाँ पर मूल संविधान में देखा जाता है कि संरचना में बदलाव नहीं हो रहा है, वो जनमत संग्रह कराया जाएगा भारत के लोगों द्वारा। नेक्स्ट है, कौन सी नदी भारत में सबसे अधिक राज्यों से होकर बहती है? गंगा नदी है। गंगा नदी दोस्तों उत्तर प्रदेश से बहती है, मध्य प्रदेश से बहती है, बिहार से, राजस्थान से, पश्चिम बंगाल से, हरियाणा से, हिमाचल प्रदेश से, यूटी दिल्ली से। तो सबसे अधिक राज्य और यूटी से बहती है वो गंगा नदी। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कौन करता है? यानी भारत के सीएजी की नियुक्ति है वो राष्ट्रपति करते हैं, आर्टिकल 148 के तहत सीएजी का पद है। अगला सवाल है, सेकंड पंचवर्षीय योजना किस पर आधारित थी? तो ये मॉडल का पूछा है एक्चुअली। सेकंड पंचवर्षीय योजना ये दोस्तों महालनोबिस मॉडल, नेहरू महालनोबिस मॉडल को अपनाया है दूसरी पंचवर्षीय योजना ने। वैसे औद्योगिकरण पर बल दिया गया था सेकंड पंचवर्षीय योजना में। प्रथम पंचवर्षीय योजना हेरोड डोमर मॉडल और दूसरी महालनोबिस मॉडल पर। तीसरी पंचवर्षीय योजना के लिए यहाँ पर गॉडगिल थी, ठीक है, गॉडगिल फॉर्मूला अपनाया गया था तीसरी के लिए और गांधीवादी मॉडल भी कहा जाता है तीसरी के लिए। किसे सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता था? फ्रंटियर गांधी कहा जाता था दोस्तों अब्दुल गफार खान, खान अब्दुल गफार खान को सीमांत गांधी कहा जाता था। ये सीमांत गांधी, फ्रंटियर गांधी कहा किसने है? तो अमीर चंद बोमवाल द्वारा खान अब्दुल गफार खान को सीमांत गांधी कहा गया। अब यहाँ पर जो लाल कुर्ता आंदोलन है जिसे खुदाई खिदमतगार कहा जाता है, इसकी शुरुआत खान अब्दुल गफार खान ने की थी। लाल कुर्ती आंदोलन की शुरुआत है, रेड शर्ट मूवमेंट, खुदाई खिदमतगार की शुरुआत खान अब्दुल गफार खान ने की। आपको पूछ ले भारत रत्न प्राप्त करता एकमात्र जो मुस्लिम या पाकिस्तानी है वो खान अब्दुल गफार खान है। भारत रत्न प्राप्त करता जो प्रथम पाकिस्तानी है या फिर एकमात्र पाकिस्तानी है वो खान अब्दुल गफार खान। प्रोटोजोआ शब्द की उत्पत्ति किसने की? प्रोटोजोआ शब्द की उत्पत्ति दोस्तों ये किसने की है ये पूछा है, तो गोल्ड फर्स्ट द्वारा 1817 में प्रोटोजोआ टर्म है इसको कॉइन किया गया। बाकी प्रोटोजोआ सबसे पहले खोजा था वो एंटोन वैन ल्यूवेनहॉक ने खोजा था। तो एंटोन वैन ल्यूवेनहॉक प्रोटोजोआ को देखने वाले पहले व्यक्ति थे और प्रोटोजोआ शब्द है वो 1817 में गोल्ड फर्स्ट द्वारा, जिसका अर्थ था मूल जानवर, इसके टर्म में गढ़ा गया था। प्रोटोजोआ एक कोशिकीय यूकैरियोटिक है।
अगला सवाल है, अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? अर्थशास्त्र के लेखक हैं वो है दोस्तों चाणक्य, जिसे आप कौटिल्य कह सकते हो, जिसे आप विष्णुगुप्त कह सकते हो। और ये किन के समकालीन थे? तो चंद्रगुप्त मौर्य के समकालीन थे चाणक्य, या फिर विष्णुगुप्त या कौटिल्य चंद्रगुप्त मौर्य के समकालीन थे। अल बरूनी की पुस्तक किताब उल हिंद कौन सी भाषा में लिखी गई थी? अल बरूनी की पुस्तक किताब उल हिंद है अरबी भाषा में लिखी गई थी। अल बरूनी का जन्म है ये दोस्तों उज्बेकिस्तान में ख्वारिज्म में हुआ था। उन्होंने महमूद गजनवी की सेना के साथ भारत की यात्रा की थी। अगला सवाल देखते हैं, कथकली नृत्य में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार 2021 किसे दिया गया? कथकली में दिया गया है इंचा कट्टू रामचंद्र पिलाई को। और दोस्तों कुचिपुड़ी का एन सेलजा को दिया 21 में, भरतनाट्यम का जयलक्ष्मी ईश्वर को दिया है, छऊ का 2021 में भुवन कुमार को दिया है, कथक का 2021 में शमा भाटे को दिया है, मणिपुरी का 2021 में थोकचम इबेमुबी देवी को दिया है और मोहिनीअट्टम का 2021 में नीना प्रसाद को दिया है, कुटियाट्टम का 2021 में कलामंडलम गिरिजा को दिया है। अगला है, भारत में जूट उत्पादन सर्वाधिक कहाँ होता है? जूट प्रोडक्शन भारत में हाईएस्ट होता है दोस्तों पश्चिम बंगाल में, सेकंड होता है बिहार में, और प्रथम देश जूट प्रोडक्शन का है वो भारत है, सेकंड बांग्लादेश है। एक्चुअल में ये जूट वाला सवाल थोड़ा अलग था, यहाँ पर गलत टाइप हो गया। नेक्स्ट आगे मैंने सवाल इंक्लूड किया है। सवाल ये था कि जूट प्रोडक्शन कौन से राज्य में नहीं होता है, तो ये थोड़ा इसको इस टाइप से पूछा है कि कौन सा राज्य जूट का उत्पादन नहीं करता है, तो उसमें तमिलनाडु एक विकल्प था। बाकी जूट का उत्पादन में टॉप टेन आप राज्य देखेंगे उसमें वेस्ट बंगाल टॉप पर है, उसके बाद बिहार, असम, मेघालय, नागालैंड, ओडिशा, आंध्र प्रदेश, त्रिपुरा, छत्तीसगढ़, झारखंड, यहाँ पर जूट प्रोडक्शन होता है, तमिलनाडु में नहीं होता है। और जूट प्रोडक्शन में प्रथम जो राज्य है वो पश्चिम बंगाल है, प्रथम देश है भारत, सेकंड बांग्लादेश। यंग बंगाल आंदोलन के मुख्य नेता कौन थे? यंग बंगाल आंदोलन के जो मुख्य नेता थे वो हेनरी लुई विवियन डेरोजियो। इन्होंने 1826 में यंग बंगाल आंदोलन शुरू किया। तो दोस्तों डेरोजियो ने 1826 में यंग बंगाल मूवमेंट को शुरू किया था। 1826 में यंग बंगाल आंदोलन किसने? विवियन डेरोजियो ने। यंग बंगाल बंगाल के क्रांतिकारी बंगाली स्वतंत्र चिंतकों का एक समूह था जो कोलकाता के हिंदू कॉलेज से जुड़ा हुआ था। नेक्स्ट अपना सवाल है, a shot at history my obsessive journey to Olympic gold, ये किस प्रसिद्ध खिलाड़ी की आत्मकथा है? ए शॉट एट हिस्ट्री है निशानेबाज अभिनव बिंद्रा की ऑटोबायोग्राफी, गोल्ड मेडलिस्ट अभिनव बिंद्रा की ऑटोबायोग्राफी है ए शॉट एट हिस्ट्री। कहां पर ओलंपिक में गोल्ड जीता है? इंडिविजुअल में प्रथम, बीजिंग ओलंपिक में। नेक्स्ट सवाल है, राष्ट्रीय आय का सूत्र क्या है? राष्ट्रीय आय को कहा जाता है जीएनपी, यानी सकल राष्ट्रीय उत्पाद आप कहते हो राष्ट्रीय आय को। तो जीएनपी है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, सकल राष्ट्रीय उत्पाद है। ये इसका फॉर्मूला है जीडीपी। जीडीपी जो केवल देश में उत्पादित एक वर्ष में जितनी भी वस्तुएं हैं या फिर सेवाएं हैं वो जीडीपी है। और जीडीपी में विदेशों से भी जो प्राप्त शुद्ध संपत्ति अपन ऐड कर दें तो वो जीएनपी हो जाती है, वो सकल राष्ट्रीय उत्पाद हो जाता है, वो राष्ट्रीय आय हो जाती है। तो राष्ट्रीय आय और जीडीपी में क्या अंतर है? राष्ट्रीय आय का मतलब है किसी देश के भीतर उत्पादित सभी सेवाएं और वस्तुएं जो एक निश्चित अवधि यानी एक वर्ष में किसी भी देश में उत्पादित सभी सेवाएं और वस्तुएं, उसके साथ साथ एक वर्ष के लिए विदेश से प्राप्त आय भी इंक्लूड है। तो विदेश से प्राप्त शुद्ध संपत्ति और भारत में उत्पादित सेवाएं और संपत्ति है वो है राष्ट्रीय आय। जीडीपी किसी देश के भीतर केवल उत्पादित वस्तुएं और सेवाएं, मतलब जीडीपी में यदि विदेशों से प्राप्त आय जोड़ेंगे ना तब आपको जीएनपी मिल जाएगा। नेक्स्ट अपना है महाराष्ट्र के किस शहर में कालिदास महोत्सव आयोजित किया गया जाता है? तो महाराष्ट्र की सिटी नागपुर जिले के रामटेक शहर में आयोजित किया जाता है कालिदास महोत्सव। एक कालिदास सम्मान है, ये भी सवाल पूछा, आगे देखेंगे मध्य प्रदेश वाला। गैंगवॉन प्रांत जो दक्षिण कोरिया में है किस खेल आयोजन की मेजबानी करेगा? नेक्स्ट गैंगवॉन प्रांत में होगा दोस्तों 2024 का विंटर यूथ ओलंपिक। तो शीत यूथ युवा ओलंपिक है 2024 का, वो गैंगवॉन साउथ कोरिया में होगा। 2026 में समर यूथ ओलंपिक होगा डकार सेनेगल। 2020 में विंटर यूथ ओलंपिक कहाँ पर हुआ था प्रीवियस? तो लोजान है स्विट्जरलैंड में हुआ था। गैंगवॉन प्रांत में ये 2024 में होगा विंटर यूथ ओलंपिक। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा किस नृत्य क्षेत्र में पुरस्कार दिया जाता है? तो मध्य प्रदेश सरकार देती है कालिदास सम्मान देती है। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा शास्त्रीय संगीत या नृत्य, रंगमंच और प्लास्टिक कला के क्षेत्र में उत्कृष्ट उपलब्धि प्राप्त करने वाले व्यक्तियों को ये पुरस्कार दिया जाता है। ये पुरस्कार की शुरुआत मध्य प्रदेश सरकार ने की 1980 में। और अन्य जैसे मध्य प्रदेश के पुरस्कार में लता मंगेशकर पुरस्कार भी मध्य प्रदेश सरकार ने सबसे पहले उन्नीस सौ चौरासी में शुरू किया था। और किशोर कुमार पुरस्कार है, ये भी मध्य प्रदेश का एक संस्कृति विभाग देता है, किशोर कुमार पुरस्कार है। रानी लक्ष्मीबाई लक्ष्मीबाई पुरस्कार कौन देता है? उत्तर प्रदेश सरकार देती है। अगला सवाल है, जीवाणु किस जगत से संबंधित है? जीवाणु है दोस्तों मोनेरा का। मोनेरा में आपका जीवाणु आ जाएगा, नील हरित शैवाल आ जाएगा, साइनोबैक्टीरिया जिसे आप कहते हो, और माइकोप्लाज्मा। ये मोनेरा जो जीवों में न तो संगठित केंद्र और कोशिकांग होते हैं और न ही उनके शरीर बहुकोशिक होते हैं। तो बहुकोशिक नहीं होते हैं, न संगठित केंद्र होता है, न कोशिकांग होते हैं। पोषण के स्तर पर ये स्वपोषी अथवा विषमपोषी दोनों हो सकते हैं। मोनेरा स्वपोषी हो सकता है, विषमपोषी भी हो सकता है। और आप उदाहरण देखेंगे मोनेरा के अलावा, मोनेरा में तो जीवाणु, नील हरित शैवाल, साइनोबैक्टीरिया और माइकोप्लाज्मा है। प्रोटिस्टा में जो एक कोशिक यूकैरियोटिक जीव है, यूकैरियोटिक है प्रोटिस्टा, उसमें आपके एक कोशिक शैवाल, डाइएटम, प्रोटोजोआ, जो प्रोटोजोआ जैसे कि पेरामीशियम, अमीबा, युगलिना, एक कोशिक शैवाल, डाइएटम, प्रोटोजोआ, ये प्रोटिस्टा है। और बैक्टीरिया क्या है? बैक्टीरिया मोनेरा में आता है, नील हरित शैवाल मोनेरा में आता है, एक कोशिक शैवाल प्रोटिस्टा में आता है। और फंजाई में जैसे आप कहते हो फंजाई, तो फंजाई में आपके यीस्ट आ जाएगा, मोल्ड है, मशरूम है, यीस्ट है, पेनिसिलियम है, एग्रीकस है, ये सभी फंजाई है जो विषमकोशी यूकैरियोटिक है।
हम्पी में विजयनगर के खंडरों को 1800 में किसके द्वारा खोजा गया था? तो विजयनगर के खंडर हैं ये कर्नल कॉलिन मैकेंजी ने 1800 में इस पर प्रकाश डाला। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना 1336 में हरिहर प्रथम और उनके भाई बुक्का राय प्रथम ने की थी। 1565 में तालीकोटा की लड़ाई में ये साम्राज्य नष्ट कर दिया गया था। तो विजयनगर साम्राज्य के खंडर 1800 में कॉलिन मैकेंजी ने देखे थे, प्रकाश में आया था। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना किससे संबंधित है? प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना है ये दोस्तों जीवन बीमा योजना है जो नरेंद्र मोदी ने 9 मई 2015 को शुरुआत की। किसी भी कारण से मृत्यु के मामले में एक टर्म इंश्योरेंस मिलता है 2 लाख रुपए का। इसके लिए प्रीमियम दिया जाता है वो 330 रुपये पर वर्ष आपको देना पड़ेगा और 2 लाख का आपको मिल जाएगा मृत्यु के केस में बीमा। और पात्र आयु वर्ग 18 से 50 वर्ग ये आवेदन कर सकते हो। ये योजना अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक और शहर सहकारी बैंकों के साथ गठजोड़ में संचालित की जा रही है। कौन सा राज्य जूट उत्पादन हो चुका है? आर्टिकल 19 से संबंधित नहीं है। आर्टिकल 19 में जो आज़ादी है, स्वतंत्रता है, उसमें आपकी ए से शुरुआत करते हैं। बोस संघ आया गया और बस व्यापार किया, ये पूरे उन्नीस ए उन्नीस बीस बोस संघ आया गया और बस व्यापार किया। तो बोस संघ, वो यानी बोलने की आज़ादी उन्नीस ए में है। उसके बाद बोस संघ सभा की आज़ादी उन्नीस बी में सभा की आज़ादी है। बोस संघ तो बोस, बोस संघ, संघ बनाने की आज़ादी है उन्नीस सी में। बोस यानी बोलने, स यानी सभा, संघ बनाने की आज़ादी उन्नीस सी में। डी में आपको बोस संघ आया गया यानी पूरे देश में आने जाने की आज़ादी, या डी डॉन हो तो आए, आएंगे जाएंगे आप, उन्नीस डी में आया गया और बस व्यापार किया, आया गया और बस व्यापार किया। बस ई का मतलब है बसने की आज़ादी उन्नीस सी, और व्यापार किया जी का यानी व्यापार किया, एफ फेल हो गया था, उन्नीस एफ फेल हो गया, मतलब संपत्ति का अधिकार था पहले, वो हटा दिया गया। भारत के प्रसिद्ध गिटार वादक कौन है? प्रसिद्ध गिटार वादक में नाम आता है दोस्तों ब्रजभूषण काबरा का और बैजू धर्मजन का आता है। तो काबरा गिटार पर राग बजाने वाले पहले भारतीय संगीतकार बने। तो प्रसिद्ध गिटार वादक हैं ब्रजभूषण काबरा जो जोधपुर राजस्थान से जन्मे थे। बैजू धर्मजन जो कि केरला से हैं, ये भी एक प्रसिद्ध गिटार वादक हैं। राजस्थान के किस नृत्य में महिलाएं सिर पर मटका लेकर नृत्य करती हैं? तो वो नृत्य हैं दोस्तों भवाई नृत्य हैं, ये मूलतः मटका नृत्य हैं। और एक मटका नृत्य दोस्तों चरी नृत्य भी है, जहां पर महिलाएं जो राजस्थान का है सिर या फिर उस पर चरी या बर्तन रखती है सिर पर और फिर एक जलता हुआ दीपक बर्तन में रखती है, वो चरी नृत्य है। विद्युत धारा द्वारा धातुओं पर लेपन करने की विधि को क्या कहते हैं? तो विद्युत धारा द्वारा धातु पर लेपन करने की विधि को कहते हैं इलेक्ट्रोप्लेटिंग या फिर विद्युत लेपन आप कहेंगे। लोहे की संरचना, लोहे की वस्तुओं को संरक्षण से बचाने के लिए उस पर क्या है, तांबे, निकल और क्रोमियम का लेपन किया जाता है। एक दोस्तों इससे मिलता जुलता टर्म है गैल्वेनीकरण, जिसे आप यशद लेपन कहते हो। इसमें लोहे पर जिंक धातु की परत चढ़ाई जाती है संक्षारण से बचाने के लिए। हड़प्पाकालीन कांस्य मूर्तियां किस विधि से बनी होती थी? तो हड़प्पाकालीन जो कांस्य मूर्तियां थी वो लॉस्ट वैक्स टेक्निक द्वारा बनाई गई थी, यानी कांस्य मूर्तियां कांस्य को ढालकर बनाई जाती थी, जिसे आप लॉस्ट वैक्स टेक्निक बोलते हो। और इसमें मोम का उपयोग किया जाता था कांस्य प्रतिमाएं। और हड़प्पा सभ्यता में जो पक्की पक्की मिट्टी की मूर्तियां हैं उसका निर्माण मोल्डिंग टेक्निक से होता था। राष्ट्रमंडल खेल 2022 का मास्कट क्या है, शुभंकर क्या रहा है? तो कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 का मास्कट रहा है पेरी, और ये बर्मिंघम इंग्लैंड में हुआ है। फीफा वर्ल्ड कप 2022 का मास्कट रहा है क्या है, लाइव रहा है। 2022 में जो फीफा वर्ल्ड कप हुआ है ना कतर में, उसका मास्कट लाइव। कॉमनवेल्थ गेम 2022 का पेरी। बीजिंग विंटर ओलंपिक 2022 का है बिंग ड्वेन ड्वेन। टोक्यो ओलंपिक 2020 का है वो मिराइटवा। और विंटर पैरा ओलंपिक 2022 में हुआ है उसका मास्कट है सुई रॉन रॉन। नेक्स्ट है अनिल कुंबले ने टेस्ट मैच की एक पारी में 10 विकेट कब लिए थे? अनिल कुंबले ने टेस्ट मैच की एक पारी में पूरे के पूरे 10 विकेट लिए थे, वो 1999 में लिए थे। फरवरी 1999 में पाकिस्तान के विरुद्ध ये इन्होंने कारनामा कर दिखाया। अनिल कुंबले ने एक पारी में सभी 10 विकेट ले लिए थे। कुंबले ने दिल्ली टेस्ट में फिरोज शाह कोटला मैदान, जिसे अब आप अरुण जेटली मैदान से जानते हो, पाकिस्तान के खिलाफ ये उपलब्धि हासिल की। वैसे 10 विकेट देने वाले प्रथम व्यक्ति थे इंग्लैंड के जिम लेकर, ये अनिल कुंबले सेकंड थे। वैश्वीकरण के नकारात्मक परिणाम क्या है? ऑप्शन पर आधारित है। वैश्वीकरण का फायदा आर्थिक रूप से सशक्त वर्ग है उन तक ही पहुंच पाता है, गरीब लोगों तक नहीं पहुंच पाता है, कमजोर जो तबका है वहां पर वैश्वीकरण का फायदा नहीं पहुंचता है। वैश्वीकरण से आर्थिक पहलू पर ज़्यादा ध्यान दिया है और वैश्वीकरण से क्या है, अधिक उत्पादों और सामग्रियों की उपलब्धता ने युवाओं के बीच उपभोक्तावाद की स्थायी प्रथा को जन्म दे दिया है। नेक्स्ट है नीरज चोपड़ा ने 2022 में लूसा ने स्विट्जरलैंड में किस लीग में गोल्ड जीता? तो यहाँ पर गोल्ड जीता था, एक तो जूरिक फाइनल में इन्होंने गोल्ड जीता, जो यूरोप में जूरिक फाइनल उसमें गोल्ड जीता, और लूसा ने स्विट्जरलैंड में गोल्ड जीता, वो लीग थी 2022 की डायमंड लीग थी। अगस्त 2023 में भाला फेंक नीरज चोपड़ा जो खिलाड़ी है भाला फेंक, उन्होंने हंगरी के बुडापेस्ट में विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भारत का पहला गोल्ड जीता। पुरुषों के भाला फेंक फाइनल में नीरज चोपड़ा ने अट्ठासी पॉइंट सत्रह मीटर का थ्रो के साथ गोल्ड जीता। 2022 में भी इन्होंने एशियन गेम्स हांगझाऊ में हुआ है ना, उसमें भी नीरज चोपड़ा ने गोल्ड जीता है। दोस्तों किस सॉरी वित्त मंत्रालय के तहत स्वर्ण मुद्रीकरण योजना गोल्ड मोनेटाइजेशन स्कीम कब लॉन्च की गई? गोल्ड मोनेटाइजेशन स्कीम लॉन्च की गई 5 नवंबर 2015 को। इसे मौजूदा स्वर्ण जमा योजना 1999 के स्थान पर पेश किया गया, तो गोल्ड मोनेटाइजेशन स्कीम 2015 को लॉन्च की गई। स्थायी बंदोबस्त कृषि व्यवस्था किसके द्वारा लागू की गई? स्थायी बंदोबस्त लागू की गई कॉर्नवालिस के द्वारा सत्रह सौ तिरानवे में की गई। रेतवाड़ी कृषि व्यवस्था है थॉमस मुनरो ने 1820 में की। इजारेदारी प्रथा है सत्रह सौ बहत्तर में वॉरेन हेस्टिंग्स ने की। रेत का मतलब होता है रेतवाड़ी में रेत का मतलब होता है किसान। क्या होता है? किसान होता है, यानी किसानों को भूमि का मालिकाना हक दिया गया। समताप मंडल किनके मध्य है? समताप मंडल है ये दोस्तों क्षोभ मंडल और मध्य मंडल। तो आप कहेंगे समताप मंडल है जो स्ट्रेटोस्फीयर है, स्ट्रेटोस्फीयर है ये ट्रोपोस्फीयर और मीसोस्फीयर के मध्य है, उसके ऊपर है आपका आयन मंडल, फिर बाह्य मंडल, समताप मंडल में ही ओजोन परत है। नेक्स्ट सवाल है वायुमंडल में गैसों का सही क्रम। वायुमंडल में सर्वाधिक गैस होती है नाइट्रोजन होती है एन टू अठहत्तर फीसदी, उसके बाद ऑक्सीजन होती है वो इक्कीस फीसदी, फिर यहाँ पर ऑर्गन है, ऑर्गन रहती है दोस्तों जीरो पॉइंट तिरानवे फीसदी, ऑर्गन के बाद आपकी सी ओ टू है जीरो पॉइंट जीरो तीन फीसदी, उसके बाद नियॉन, हीलियम, क्रिप्टॉन ये गैसें आ जाती है बाकी वाली। गलत कथन कौन सा ये आपको पूछा है। दही का पर्यायवाची है, योगर्ट आपका था। लैक्टिक अम्ल से दूध का पीएच मान कम हो जाता है, बिल्कुल लैक्टिक एसिड दूध को दही में कन्वर्ट करता है यानी योगर्ट बनाता है, उससे पीएच मान छः से कम हो जाता है। तो और क्या विकल्प था आप बताना। आकस्मिक निधि किसके अधीन होती है? आकस्मिक निधि है दोस्तों संसद की निधि है। आकस्मिक निधि संविधान के आर्टिकल दो सौ सड़सठ के अनुसार संसद को एक निधि स्थापित करने की शक्ति है। ये निधि राष्ट्रपति के अधीन होती है, ठीक है। डोलू कोनिता जो किस धर्म से संबंधित एक फेस्टिवल नृत्य है, लोक नृत्य है, डोलू कोनिता है ना, ये किस धर्म से नहीं इस टाइप से था। डोलू कोनिता में किसकी पूजा की जाती है, ठीक है। तो ये दोस्तों हिंदू धर्म में ये श्री बिरालिंगेश्वर की पूजा से जुड़ा एक लोक नृत्य है, जिन्हें भगवान शिव का रूप माना जाता है बिरालिंगेश्वर को। और ये डोलू कुनीता कहाँ का है? कर्नाटक का एक ड्रम डांस है। कलामंडलम कृष्णन नायर किस नृत्य से संबंधित हैं? कलामंडलम कृष्णन नायर है कथकली के डांसर हैं। सत्रह उन्नीस सौ सत्तर में इन्हें पद्मश्री दिया गया। इंटरनेट में हाई स्पीड, ये कंप्यूटर का सवाल था, high speed high speed broadband से होती है, फाइबर कनेक्शन से होती है। अंतिम सवाल, संगीतकार ए आर रहमान को 2009 में किस कैटेगरी में दो ऑस्कर मिले हैं? तो दो कैटेगरी थी, एक थी सर्वश्रेष्ठ मूल संगीत, एक था सर्वश्रेष्ठ, एक था बेस्ट ओरिजिनल स्कोर, सर्वश्रेष्ठ मूल स्कोर। ये दो कैटेगरी में इनको मिला था। स्लम डॉग मिलीनियर के लिए एकेडमी अवार्ड, जिसे आप ऑस्कर अवार्ड बोलते हो, ऑस्कर अवार्ड है ये भारतीय विजेता। और उन्नीस सौ तिरासी में भानु अथैया को भी बेस्ट कॉस्ट्यूम डिजाइन के लिए ऑस्कर मिल चुका है। और 2023 में एम एम किरवानी को मिला है फिल्म आर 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 हेतु बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का। 2023 में दोस्तों कार्तिकी जो गोंसलेव्स और गुनीत मोंगा को भी मिला है एलिफेंट विस्पर्स मूवी के लिए बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट सब्जेक्ट के लिए। ऑस्कर्स के लिए नामित भारतीय फिल्म है उसमें मदर इंडिया है, सलाम बॉम्बे है, लगान है और राइटिंग द फायर, ये चार मूवी हैं नामित होने वाले ऑस्कर्स के लिए भारतीय मूवीज़। तो इस टाइप से पूछे गए हैं दोस्तों 24 नवंबर के Third Shift में ये GK के सवाल जो आपने देखे हैं, लगभग 50 में से 45 क्वेश्चंस। और कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। न्यू कैंडिडेट टेस्ट सीरीज से जुड़ना चाहते हो, बेहतरीन ऑफर चल रहा है टेक्स्ट बुक, जिसमें आपको टेक्स्ट बुक पास प्रो मिल रहा है 351 में। टीटीजी का कूपन कोड यूज़ कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। मिलते हैं नए वीडियो में, बाय बाय।